परीक्षा परिणाम से संतुष्ट नहीं हैं तो छात्र पुनर्गणना व पुनर्मूल्यांकन के लिए ऑनलाइन करें आवेदन। बोर्ड परीक्षा के परिणाम जारी होने के बाद अगर किसी स्टूडेंट को मिले अंकों पर शक है तो पुनर्गणना और पुनर्मूल्यांकन कर सकते हैं। इसके लिए माध्यमिक शिक्षा मंडल दफ्तर आने की भी आवश्यकता नहीं है। परीक्षा परिणाम 10 मई को जारी होने के बाद पुनर्मूल्यांकन और पुनर्गणना के लिए 15 दिन का समय दिया गया है। मतलब विद्यार्थियों को वेबसाइट में 25 मई तक ऑनलाइन आवेदन करना होगा। दसवीं व बारहवीं बोर्ड के नतीजे आने के बाद अब पुनर्मूल्यांकन, पुनर्गणना व उत्तर पुस्तिका की छाया प्रति लेने के लिए पंद्रह दिन का समय तय है। विद्यार्थियों को शुल्क के साथ आवेदन करना होगा। माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर से 24 अप्रैल को जारी पत्र के अनुसार पुनर्गणना के लिए प्रति विषय सौ रुपये, पुनर्मूल्यांकन के लिए प्रति विषय पाँच सौ रुपये और उत्तर पुस्तिका की छाया प्रति लेने प्रति विषय पाँच सौ रुपये शुल्क निर्धारित किया गया है। तय समय के अंदर विद्यार्थी पुनर्गणना, पुनर्मूल्यांकन व उत्तर पुस्तिका के छाया प्रति में से किसी एक या दो या तीनों प्रक्रियाओं के लिए आवेदन कर सकते हैं। पुनर्गणना प्रक्रिया में विद्यार्थियों के अंकों में कमी या वृद्धि दोनों मान्य किया जाता है।